सो हेलो एवरीवन, सब कैसे हो? तो ट्वेंटी थ्री जनवरी फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम का जो सॉल्यूशन है वो आ चुका है। तो आज का जो एग्ज़ाम था वो थोड़ा इजी था इन कंपैरिजन टू कल के एग्ज़ाम से। तो पहली शिफ्ट ही तो इजी तो आएगा ही, पर दूसरा शिफ्ट है थोड़ा हार्ड आएगा। तो आज के एग्ज़ाम में जो पूछा गया था वो सबसे पहले ये पूछा गया था कि नाबार्ड की स्थापना कब हुई, स्थापना कब हुई? तो नाबार्ड की स्थापना हुई थी बारह जुलाई नाइनटीन एटी टू में, बयासी में। तो और इसका जो आपका हेडक्वार्टर ही पूछ सकता है, मुझे लगता है अगली शिफ्ट में इसका पूछता है, तो इसका आपको हेडक्वार्टर ही पता होना चाहिए, जो कि इस समय है मुंबई में। इसके बाद बहुत ही ईजी क्वेश्चन पूछा गया, जो कि बहुत ही जनरल क्वेश्चन है, first super first super computer of India. तो इंडिया, भारत का पहला सुपर कंप्यूटर परम है। इसके बाद C S I, C S I R की फुल फॉर्म पूछी गई है, जो जिसका है council of scientific industrial research. इसके बाद एक क्वेश्चन पूछा गया था आर्टिकल से कि 2000 अक्टूबर 2020 तक टोटल नंबर ऑफ आर्टिकल कितने हैं। तो इसका जो, जो आंसर था वो था 450, 470। और अगर आप देखें तो इस समय ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी फाइव पार्ट्स हैं। इसके बाद एक पीक से भी क्वेश्चन पूछा गया है, जो कि पूछा गया है आपकी वेस्टर्न घाट की पीक से, जो कि हाईएस्ट पीक है, उसकी हाईएस्ट पीक पूछी गई है वेस्टर्न घाट की, जो कि है डोडा बेटा। डोडा बेटा इसकी हाईएस्ट पीक है। तो इससे भी एक क्वेश्चन पूछा गया है। इसके बाद इन्होंने एक क्वेश्चन पूछा एन ए सी एल को किस फॉर्म में लिख सकते हैं, तो एक, एक क्वेश्चन भी एक आया था। इसके बाद एक क्वेश्चन ये भी पूछा गया कि केरला का मुख्य खेल कौन सा है, तो केरला का मुख्य खेल, इसका सही आंसर था फुटबॉल था इसका सही आंसर। कि x प्लस वाई अगर 75 है तो x square minus y square equal to three hundred होगा। तो आप इसको x माइनस वाई पूछा गया था, जो कि आप आसानी से निकाल सकते हैं। आपको पता ही है A square minus B square जो होता है आपका क्या होता है, A square minus B square होता है, वो आपका फॉर्मूला होता है A plus B into A minus B होता है। तो आप वहाँ से इस फॉर्मूले के जरिए आप एक्स माइनस वाई की वैल्यू ईजिली निकाल सकते थे, यानी यानी कि सीधे आपको थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड को भाग करना था पिछहत्तर से। तो ये क्वेश्चन इजी था। इसके बाद गुजरात से पूछा गया एक क्वेश्चन कि वहाँ मैक्सिमम पेट्रोल कहाँ पे मिलता है। उसके बाद एक क्वेश्चन ये भी पूछा गया, फोटोसिंथेसिस से पूछा गया था। उसके बाद एक क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री से आज लगभग पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं, जो कि है एक क्वेश्चन ये था cos A plus sec A equal to two है, तो cos six plus sec A six A कैसे निकालेंगे। तो ये आपको पता है, आप क्यूब का फॉर्मूला लगा सकते हैं यहाँ पे। सिंपली आपको A cube plus B cube का फॉर्मूला पता है, इक्वल टू होता है A plus B, A plus B into, into A square plus B square minus A B. उस फॉर्मूले से आप इसे ईजिली निकाल सकते हैं। इसके बाद सिंपल सा फॉर्मूला था साइन ए, अगर आपको sine A five by five by thirteen दे रखा है तो आपको इस वाले को सॉल्व करना था, इस एक्सप्रेशन को आपको एक्सपेंड करना था, तो ये भी हो जाता। ये आप सीधे सीधे वैल्यू यहाँ से रख देते तो ये हो जाता। यही बहुत आसान क्वेश्चन था। इसके बाद कंप्यूटर का ये बहुत ही ईजी क्वेश्चन आया, वन नेबल में कितने बिट होते हैं, तो फोर बिट होता है वन नेबल में। ये बहुत ही ईजी क्वेश्चन था। इसके बाद एक क्वेश्चन आपका यही पूछा गया है कि, कि फीफा 2022 कहाँ होगा, तो इसका सही आंसर था कतार रशिया।
इसके बाद दोस्तों एक क्वेश्चन ये पूछा गया था कि ये मान लो कि अगर x प्लस वाई जो है, यानी कि x और y 16 दिन में एक काम को करते हैं, तो मैंने यहाँ पे इसे सिंपल भाषा में लिखा है, और x और y 14 दिन में एक काम को करते हैं, और तीनों x प्लस वाई जो है, y, x, y और z, वो 12 दिन में एक उसी कार्य को करते हैं, तो x प्लस वाई कितने दिन में करेंगे, यानी कि x और y कितने दिन में करेंगे। ये सिंपल सा क्वेश्चन पूछा जो आगे आप लोग कर ही रहे होंगे। तो ये आज के क्वेश्चन की शिफ्ट में पूछे गए थे। तो ओवरऑल जो आज का जो क्वेश्चन पेपर था वो मैं आपको बताऊँ ईजी टू मॉडरेट था, मॉडरेट था, और आसानी से बच्चा जो था, आसानी से बच्चा आज मेरे हिसाब से आज आसानी से मैथ तो बहुत ही ईजी था, रीजनिंग मॉडरेट थी क्योंकि रीजनिंग थोड़ी थोड़ी बैंकिंग की आ रही है, और जीके, जीके इजी टू मॉडरेट थी। अच्छे क्वेश्चन थे जीके में, देखो फर्स्ट शिफ्ट में अच्छे क्वेश्चन आते हैं जो कि आराम से बच्चा कर सकता है। तो मेरे हिसाब से जो है 80 प्लस आज के में गुड अटैम्प्ट है, बच्चे के अटैम्प्ट कर सकता है, 80 प्लस कर सकता है आराम से बच्चा। और अगर आपके कुछ गलत हो जाते हैं मेरे हिसाब से 70 के ऊपर तो आ ही जाएंगे नंबर आज की शिफ्ट में बच्चों के, अगर जो पढ़ने वाला बच्चा है, है ना। तो ये, और जो बाकी शिफ्ट में जो बच्चे कम करके आए हैं, जिनके क्वेश्चन पेपर हार्ड आए हैं, आप प्लीज़ पैनिक मत होइए, क्योंकि आपके जो नंबर है वो बढ़ जाएंगे। नॉर्मलाइजेशन होता है एक, उससे आपके नंबर बढ़ जाएंगे, आपको घबराना नहीं है। पूरा अपना, अपना पूरा ध्यान दीजिए, आप अपना पूरा बेस्ट दे के बिल्कुल एक्यूरेट करके, एक्यूरेसी होनी चाहिए, है ना। कुछ तुक्के मत मारना यार भाई, प्लीज़ तुक्के मत मारो आप लोग, वरना आपको आपके जो नंबर कट जाएंगे बहुत से, क्योंकि वन बाय थ्री की नेगेटिव मार्किंग है, यानी कि एक अगर आप तीन क्वेश्चन लगातार गलत करते हैं तो आपका एक नंबर चले जाएगा, यानी कि चार नंबर गए। तो प्लीज़ संभल के करें, बिल्कुल एक्यूरेट करो, जितना आता है उतना ही करो, पक्का हो जाएगा सिलेक्शन, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो थैंक यू. अगर ये वीडियो पसंद आई तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो, और मैं और भी डेली एनालिसिस के बेसिस पे बनाऊंगा, वीडियो बनाऊंगा, स्टडी की वीडियो बनाऊंगा, जल्दी बनाऊंगा। तो प्लीज़ मेरे को सपोर्ट करिए, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर करिए। Thank you everyone, good bye, have a nice day.